आइए जानते हैं सौंफ के सेवन से होने वाले अन्य फायदों के बारे में, और साथ ही यह भी इसके सेवन का सही तरीका क्या है। जीरे की तरह दिखने वाले सौंफ का भारतीय रसोई में दिखना आम बात है। खाने में इसका इस्तेमाल खूब किया जाता है। इसके अलावा खाना खाने के बाद माउथ फ्रेशनर के रूप में भी इसका सेवन किया जाता है। लगभग हर छोटे बड़े रेस्टोरेंट में आपको यह मिल जाता है। दरअसल सौंफ औषधीय गुणों से भरपूर होता है। इसके पानी को पाचन के लिए अच्छा माना जाता है। विशेषज्ञ कहते हैं कि सौंफ के उबले पानी और सूप के सेवन से पेट फूलने, कब्ज, अपच और एसिडिटी जैसी पाचन संबंधी समस्याओं से राहत मिल सकती है। इसके बीजों का इस्तेमाल दर्द निवारक के रूप में भी किया जाता है। साथ ही यह सूजन को कम करने और वजन घटाने में भी सहायक है। आप मुंह की बदबू दूर करने के लिए भी इसका इस्तेमाल माउथ फ्रेशनर के रूप में कर सकते हैं। सौंफ के फायदे के बारे में। एक, सौंफ के सेवन से लिवर संबंधी बीमारियों के होने का खतरा कम रहता है। दो, यह अच्छी नींद लाने में भी उपयोगी हो सकता है। तीन, यह बालों को मजबूत बनाता है और उन्हें झड़ने से रोकने में भी मदद करता है। चार, दिमाग को तेज करने के लिए भी आप सौंफ का सेवन कर सकते हैं। पाँच, हड्डियों के लिए भी फायदेमंद होते हैं। सौंफ में केवल कैल्शियम ही नहीं बल्कि मैग्नीशियम, फास्फोरस और विटामिन के भी पाए जाते हैं, जो हड्डियों को मजबूत करने में उपयोगी होते हैं। जिन लोगों को अन्य स्रोतों से कैल्शियम उचित मात्रा में नहीं प्राप्त होता है, सौंफ का सेवन उनके लिए ज्यादा फायदेमंद होता है। छह, दिल के लिए भी फायदेमंद होते हैं। सौंफ पोटेशियम के साथ साथ फाइबर का एक अच्छा स्रोत होता है, जो उच्च रक्तचाप और कोलेस्ट्रॉल को नियंत्रित करने में मदद करता है। इससे हार्ट अटैक, दिल का दौरा और स्ट्रोक के होने का खतरा भी कम हो जाता है। सौंफ के सेवन करने का सही तरीका क्या है? खाना खाने के बाद एक चम्मच सौंफ का बीज लेकर उसे चबाकर खाएं। इससे पाचन शक्ति में तो सुधार होता ही है, साथ ही पेट दर्द और सूजन से भी राहत मिलती है। अगर आप अपच की समस्या से पीड़ित हैं तो सौंफ की चाय पी सकते हैं या एक से डेढ़ चम्मच सौंफ के पाउडर का सेवन हल्के गर्म पानी के साथ दिन में दो बार कर सकते हैं। सौंफ से क्या सब नुकसान होते हैं? विशेषज्ञ कहते हैं कि स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए सौंफ का सेवन उचित नहीं माना जाता। इससे उन्हें अनेक स्वास्थ्य संबंधी समस्याएं हो सकती हैं। इसके अलावा एक बात का और ध्यान रखें कि अधिक मात्रा में सौंफ का सेवन बिल्कुल न करें, वरना यह फायदे की जगह नुकसान पहुंचा सकता है।